नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं the News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार NSA Ajit Doval, जेम्स बॉन्ड भी उन्हें कहा जाता है, और देखिए उनकी तारीफ अब देश में नहीं भारत के बाहर विदेशों में हो रही है। अमेरिका में रहने वाले लोग अमेरिका के राजदूत जमकर प्रशंसा करते नहीं थक रहे हैं। आपको बता दें अमेरिका के राजदूत Eric Garcetti ने जमकर तारीफ की है सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल की। अजित डोभाल की आपको बता दें रणनीति यही नहीं सराही जा रही है, अब विदेशों में तक इसकी चर्चा है कि वो अंतरराष्ट्रीय धरोहर बन गए हैं।
Doval, a, a village boy from Uttarakhand who now has not become only a national treasure, but an international treasure, who has had the same vision to come together and say, what can we do to change the course of this century, to quote National Security Advisor Sullivan, to take us forward. We're not just here to do small things. We're here to do big things, do things that change the course of history, and for the United States and India to just maybe be the co-authors of this next phase that the world faces, its challenges, but also its opportunities.
बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, उन्होंने कहा है कि ये इंटरनेशनल धरोहर है। देखिए अमेरिका के राजदूत भारत आए थे और अमेरिका के राजदूत का बयान ऐसे समय में आ रहा है दर्शकों, जब इस महीने के आखिर में भारत के प्रधानमंत्री हमारे नरेंद्र Modi जी अमेरिका जाने वाले हैं और वहां पर उनका भव्य स्वागत होगा। पहली बार प्रधानमंत्री को 21 तोपों की सलामी अमेरिका में दी जाएगी। स्टेट डिनर का आयोजन हो रहा है और बड़े-बड़े उद्योगपति इसमें शामिल होंगे। बहुत बड़ी खबर इस वक्त की और ये भारत के फायदे की बात है। आपको मैं बता दूं, एएनआई के हिसाब से एक कार्यक्रम में गारसेटी बोल रहे थे, उन्होंने कहा कि उत्तराखंड के गांव से निकलकर एक लड़का न सिर्फ राष्ट्रीय संपदा बना बल्कि अंतर्राष्ट्रीय धरोहर बन गया है। उन्होंने अमेरिका और भारत के बीच मजबूत रिश्तों की जमकर तारीफ की है। कहा कि आज भारत के लोगों को अमेरिका प्यार करता है और अमेरिका के लोगों में भी भारत अपना सपोर्ट दिखाता है, यानी कि दोनों देशों की नींव मजबूत है और यही बार-बार Eric Garcetti कहते हुए नजर आए। यही नहीं, जरा ठहरिए, उन्होंने ये भी कहा कि भारत का जो डिजिटलाइजेशन है उसकी जमकर उन्होंने तारीफ की। कहा कि ये अब सोच से परे है, अब एक चाय वाला भी सरकार को सीधे पेमेंट करता है, वो भी 100% पेमेंट होता है, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं होती है। यानी कि देखिए यहां पर आपको बता दें, भारत के तकनीकी, भारत की में जिस तरीके से विकास हुए हैं उसकी तारीफ अब विदेशों में की जा रही है। आपको मैंने ये भी बताया किस तरीके से उन्होंने डिजिटल पेमेंट और टेक्नोलॉजी को देखकर उनकी आंखें हक्की बक्की रह गई। उन्होंने कहा कि दुनिया को भारत ने हिलाकर रख दिया। ये बहुत बड़ा बयान है दर्शकों। आपको मैं बता दूं कि अमेरिका के राजदूत अगर ये कह रहे हैं, मतलब भारत आगे निकल रहा है और यही वजह है कि भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से मजबूत हो रही है। उन्होंने कहा कि साफ तौर पर एक चाय वाला सरकार को पैसे दे रहा है, सरकार से पैसे ले रहा है 100%, वो भी इसमें कोई त्रुटि भी नहीं है। इसी तरीके से उन्होंने कहा कि अब भारत में फोर जी फाइव जी से भी ज्यादा ताकतवर है वो है गुरुजी। ये देखिए बहुत बड़ा बयान उनका आया है। बता दें कि इस बीच एक और बड़ी खबर सामने आई। अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जैक सुलिवन दो दिन की यात्रा पर भारत आए हैं और मंगलवार को उन्होंने अपने भारतीय समकक्ष यानी कि अजीत डोभाल जी से मुलाकात की। सुलिवन के साथ अमेरिकी सरकार के वरिष्ठ अधिकारी और अमेरिकी उद्योग जगत के नेताओं का एक प्रतिमंडल भी आया था। अब मैं आपको बता दूं कि यहां पर जनता ये क्यों बातें उछाल रही है, क्योंकि आपको बता दें अजीत डोभाल की कहीं ना कहीं आपको बता दें तारीफ तो नहीं, लेकिन उनमें त्रुटि निकालती नजर आती है विपक्ष। kejriwal की बात करूं तो सबसे ज्यादा अजीत डोभाल की वो कहीं ना कहीं आपको बता दें बुराई करते हुए नजर आते हैं कि अजीत डोभाल काम नहीं जानते हैं, अजीत डोभाल अच्छे से काम नहीं करते हैं, उन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नहीं होना चाहिए। जबकि मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान अजीत डोभाल से डरता है। अभी हाल ही में हमने देखा था पाकिस्तान को जब जवाब देने की बात आती है तो शुरू से ही जब से ये कैबिनेट में शामिल हुए हैं, अजीत डोभाल की रणनीति प्रधानमंत्री को हमेशा ही दुश्मन देशों के लिए पसंद आती है और यही वजह है कि सबसे पहला नाम अजीत डोभाल का प्रधानमंत्री लेते हुए नजर आते हैं। देखिए एस जयशंकर और अजीत डोभाल ये दो जो है वो भारत रत्न भी कहे जाते हैं क्योंकि इनका काम बोलता है। आगे मैं आपको बता दूं कि अमेरिकी राजदूत ने जमकर तारीफ की, कहा कि उत्तराखंड के गांव से निकला हुआ, देखिए बहुत बड़ी बात है। आपको बता दें कि यहां पर उनके गांव तक पहुंच जाते हैं, यानी कि सोचिए कितने ज्यादा ये फेमस होंगे, कितने ज्यादा इनको प्रसिद्धि मिली होगी, विदेशों में इनकी प्रसिद्धि बढ़ रही है। इसी वजह से अजीत डोभाल का पूरा खाका तैयार किया जा रहा है कि आखिर वो कहां से आए हैं। देखिए वो मुरीद हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय खजाना है डोभाल, डोभाल को अंतर्राष्ट्रीय खजाना बताना अमेरिकी की तरफ से यह विपक्ष को शायद इसमें पेट में तकलीफ हो सकती है। rahul gandhi हमेशा ही अजीत डोभाल की बुराई करते नजर आते हैं, अजीत डोभाल की आलोचना करते नजर आते हैं, अजीत डोभाल पर तंज कसते हुए नजर आते हैं। उन्होंने साफ तौर पर कहा, आपको बता दें कि नई दिल्ली में एक कार्यक्रम में उन्होंने शिरकत की अमेरिकी राजदूत ने, और तब उन्होंने खुले मंचों से अजीत डोभाल की तारीफ करते हुए नजर आए और भारत और अमेरिका के नींव की भी मजबूती से तारीफ की, कहा कि आज ये बहुत स्ट्रांग है, हम अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे पर व्यापार करने के लिए तत्पर हैं, तैयार हैं, हमें कोई रोक नहीं सकता। भारत की डिजिटल क्रांति के वो मुरीद। इसके साथ आपको बता दें उन्होंने क्या कहा, जरा सुनिए। एरिक ने कहा कि जब मैं भारत में डिजिटल पेमेंट और वित्तीय तकनीक को देखता हूं तो मैं मानता हूं हमने दुनिया को हैरान कर दिया।
पूरे फीसद के साथ भारत के जो डिजिटलाइजेशन हुए हैं उसमें सराहनीय पहल भारत सरकार का रहा है और ये अमेरिका भी जानता है। मतलब देखिए यहाँ पर अमेरिका जैसे देश भारत की तारीफ कर रहे हैं। आगे मैं आपको बता दूं, दो दिवसीय भारत दौरे पर आपको बता दें अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जैक सुलिवन भी आए थे। अब चलिए आपको ले चलते हैं कि अब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की किस तरीके से अमेरिका में तारीफ हो रही है। इक्कीस तोपों की सलामी दी जाएगी उनको, इसके साथ स्टेट डिनर का आयोजन किया जाएगा। नरेंद्र Modi थाली की भी इस बीच चर्चा तेज है। आपको बता दें 120 लोग स्टेट डिनर में शामिल होंगे, जहां पर वॉशिंगटन डीसी के लिए विमान और होटल रूम से किराए अचानक बढ़ गए हैं, जहां पर कहा जा रहा है कि हर कोई इस डिनर के टिकट खरीदना चाह रहा है। आगे मैं आपको बता दूं किस तरीके से अमेरिका के राष्ट्रपति भी उनका भव्य स्वागत करते हुए नजर आएंगे। और आपको बता दें कि कई इसमें कई टॉप भारतवंशी भी शिरकत करेंगे, जहां पर कहा जा रहा है कि वॉशिंगटन डीसी कई लोग पहुंचेंगे, सैकड़ों भारतीय अमेरिका Modi के स्वागत के लिए White House के सामने पार्क में जुटेंगे। इस दौरान कई सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे। राष्ट्रपति बाइडन और फर्स्ट लेडी Modi को डिनर देंगे। तो देखिए बाइडन भी बाहें खोलकर स्वागत करने के लिए प्रधानमंत्री के लिए तैयार हैं। और आपको बता दें कि कहा जा रहा है जो बाइडन और भारत के प्रधानमंत्री के रिश्ते इस साल हद से ज्यादा मजबूत हुए हैं। पहले भी मजबूत थे, लेकिन आपने देखा होगा जब भी प्रधानमंत्री जो बाइडन के बगल में नजर आते हैं तो हमेशा आपने देखा होगा जो बाइडन का जो चेहरा है खुशी से चमक उठता है और ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं भारत के प्रधानमंत्री का लोहा अमेरिकी राष्ट्रपति भी मानते हैं। आपको बता दें सात हजार भारतवंशी इसमें जुटेंगे। Modi अमेरिकी संसद के साझा सत्र को संबोधित करेंगे और कहा जा रहा है इस सत्र में दो बार अपने विचार रखने वाले Modi पहले भारतीय प्रधानमंत्री होंगे, जो कि भारत के लिए गर्व की बात है। आपको बता दें बाईस जून की रात में ये शानदार डिनर का आयोजन है, इसमें सभी लोग को बुलाया गया है और एंटरटेनमेंट का इसमें खास इंतजाम रहने वाला है। तो देखिए ये थी पूरी तैयारी। और अमेरिका के उपराष्ट्रपति कमला हैरिस और विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन प्रधानमंत्री Modi के लिए विदेश मंत्रालय के मुख्यालय में लंच की मेजबानी करेंगे। खैर उनका विरोध भी हो रहा है, लेकिन विरोध कर रहे हैं विरोधी लोग, मतलब भारत से ही जो लोग खफा हैं वो लोग विरोध कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर शानदार डिनर का आयोजन और एक तरफ अजीत डोभाल को बताना अंतर्राष्ट्रीय खजाना। तो देखिए ये था अमेरिका। अमेरिका क्या कह रहा है आपको मैंने पूरे विस्तार से बता दिया, चाहे वो NSA के लिए हो चाहे प्रधानमंत्री के लिए हो, इक्कीस तोपों की सलामी दी जाएगी। ये आपस में ही आज भारत के लिए सीने चौड़े करने वाली बात है। और आपको बता दें कि आज हर भारतीय का सीना चौड़ा हो गया है जब से भारतीयों ने सुना है कि प्रधानमंत्री का इतना भव्य स्वागत इस बार जब वो अमेरिका जाएंगे तब होगा। तो आपको ये खबर कैसे लगी आप कमेंट में जरूर बताइए। फिलहाल बहुत धन्यवाद आपका the News से जुड़ने के लिए।